नमस्कार, आप Bharat Live देख रहे हैं। Bihar सरकार का कोई भी मामला हो, जब तक कोर्ट में नहीं जाता है तब तक Bihar सरकार के कानों पर जू नहीं रेंगती है। आपने शिक्षक बहाली देखा होगा, आपने अस्पताल में जो स्वास्थ्य कर्मियों की बहाली है उसको देखा होगा। हर तरीके के, चाहे वो कोरोना का मामला हो, कोरोना का जो रिपोर्ट में गड़बड़ी हुई है उसका मामला हो, इन तमाम मुद्दों को लेकर जब तक Bihar सरकार को हाई कोर्ट की तरफ से फटकार नहीं लगता है तब तक Bihar सरकार के कानों पर जू नहीं रेंगती है। इसी तरह की खबर हमारे पास है जिसमें कॉमर्स के शिक्षकों के लिए जो बहालियां निकलने वाली थी उसको लेकर हाई कोर्ट ने Nitish कुमार को आदेश दिया है। अब खबर विस्तार से। पटना हाई कोर्ट ने गुरुवार को राज्य के सेकेंडरी और हायर सेकेंडरी स्कूल के 1308 कॉमर्स विषय के शिक्षकों की बहाली के लिए मामले पर सुनवाई की। न्यायमूर्ति डॉक्टर अनिल कुमार उपाध्याय की एकल पीठ ने मोहम्मद अफरोज एवं अन्य की ओर से दायर रिट याचिका पर सुनवाई की। कोर्ट ने सरकार को तीन माह के भीतर पदों को चिन्हित करने तथा छः माह के भीतर बहाली प्रक्रिया पूरा करने का आदेश दिया है। आवेदकों की ओर से अधिवक्ता दीनू कुमार तथा रितिका रानी ने कोर्ट को बताया कि सेकेंडरी व हायर सेकेंडरी स्कूल में कॉमर्स शिक्षकों के सैकड़ों पद रिक्त हैं, लेकिन राज्य सरकार ने कॉमर्स विषय के लिए कोई विज्ञापन प्रकाशित नहीं की है, जबकि स्कूल में कॉमर्स विषय की पढ़ाई होती है। उनका कहना है कि कॉमर्स विषय की पढ़ाई के लिए शिक्षकों की बहाली की जाए। वहीं राज्य सरकार की ओर से दायर जवाबी हलफनामा में माना गया है कि 1308 कॉमर्स शिक्षकों का पद है। कोर्ट ने सरकार को तीन माह के भीतर एसटीईटी परीक्षा लेने तथा छः माह के भीतर बहाली प्रक्रिया पूरी करने के आदेश दी है। इस तरह से Bihar के जो तमाम मुद्दे हैं, चाहे वो शिक्षक बहाली हो, चाहे वो अस्पताल के कर्मचारियों की बहाली हो, सभी मुद्दे पर हाई कोर्ट जब तक सख्त नहीं होती है तब तक Bihar सरकार किसी भी मामले में नहीं सुनती है। आपने टीईटी एसटीईटी पास अभ्यर्थियों का धरना प्रदर्शन पटना के गर्दनी बाग में देखा होगा, लगातार वो बने रहते हैं। अभी चौरानवे हज़ार शिक्षकों का मामला अटका पड़ा है, जिसको लेकर शिक्षा मंत्री ने आश्वासन दिया है कि जब भी बहाली होगी उसमें आप ही का पहले होगा। एसटीईटी जो छात्र अभी उत्तीर्ण हुए हैं उसको लेकर भी मामला गर्म है। इन तमाम मुद्दों को लेकर जब तक हाई कोर्ट सख्त नहीं होती है तब तक Bihar सरकार के कानों में जू नहीं रेंगती है।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो सब्सक्राइब बटन दबा के चैनल के सब्सक्राइब कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी।
पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।